हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए एक नया अपडेट लेकर आया हूं। दोस्तों, ये अपडेट एडमिशन के हवाले से है। दोस्तों, distance education university of Kashmir ने पहले ही पीजी कोर्सेज़ के लिए एडमिशन नोटिफिकेशन जारी की थी और उसके लिए कैंडिडेट्स ने अप्लाई भी किया था और उसका एडमिशन कंप्लीट हो गया था। अब university of Kashmir ने यहाँ पर एक बार फिर से एडमिशन नोटिफिकेशन रिलीज़ की है, क्योंकि उनका कहना है कि कुछ सीट्स खाली रहने की वजह से उन्होंने दोबारा इस एडमिशन प्रोसेस को जारी किया है। तो यहाँ पर आप देखिए, admission notification number twenty one B two for admission to PG programmes distance mode session 2022। Session 2022 के लिए डिस्टेंस प्रोग्राम में पीजी प्रोग्राम्स के लिए एडमिशन जारी है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम सब्जेक्ट्स देखेंगे कि किस सब्जेक्ट्स में सीट्स अवेलेबल हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में आप अप्लाई कर सकते हैं। पहला रहेगा M A M S C mathematics, फिर M A English, M Com, M A education, M A economics, M A Urdu, M A Islamic studies. तो इन सारे सब्जेक्ट्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं पीजी सेशन 2022। यहाँ पर आप देखिए, consequent upon the seats which remained vacant due to non completion of admission, तो इसलिए उन्होंने फ्रेश ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट किए हैं from the eligible candidates for admission to the below programmes offered. तो इसके लिए आप अप्लाई कैसे करेंगे और डेट्स क्या है, कब से आप अप्लाई करेंगे, वो हम यहाँ पर देखेंगे। उससे पहले यहाँ पर आप एलिजिबिलिटी देखिए। यहाँ पे लिखा है कि जो भी कैंडिडेट जिसने भी ग्रेजुएशन कंप्लीट की है, चाहे उसने वो चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के तहत की है या सिंपल ग्रेजुएशन किया है या ऑनर्स में किया है, तो कोई भी जिसने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। या अगर किसी ने पहले ही किसी और सब्जेक्ट में पीजी भी किया है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इम्पोर्टेंट डेट्स देखते हैं, कब से फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। इशुएंस ऑफ ऑनलाइन फॉर्म्स 7 नवंबर से फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं और लास्ट डेट 12 नवंबर तक रहेगा। सिलेक्शन का मोड कैसा रहेगा, यानी किस बिना पर आपको सिलेक्शन दी जाएगी, ये आपको पता है कि यहाँ पर कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, आपकी सिलेक्शन आपके क्वालिफाइंग एग्ज़ाम पर बेस्ड रहेगी। आपने ग्रेजुएशन किया है तो ग्रेजुएशन में जितने भी आपके परसेंटेज आए हैं उसी के बिना पर आपका मेरिट लिस्ट बन जाएगा और उसी में आपका कट ऑफ हो जाएगा। The academic merit of the qualifying examination, इसी पर बेस्ड आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम देखते हैं स्टेप्स ऑफ एप्लीकेशन, यानी कैसे आपको अप्लाई कर देना है, कौन कौन से स्टेप उसमें रहेंगे। सबसे पहला जो स्टेप है वो आपका यह है कि आपको यूनिवर्सिटी की इस वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, इस वेबसाइट को मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इस लिंक पर क्लिक करके ये फॉर्म्स भर सकते हो। जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके पास दूसरा स्टेप यह आएगा कि आपको वहाँ पर रजिस्टर करना है, रजिस्टर एज ए स्टूडेंट। तो जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट कर देना है और वो आपको याद भी रखना है।
तो जब आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर देना है और उसके बाद आपको उसमें फ़ोटो भी अपलोड करना होगा। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने वो पूरा फॉर्म आ जाएगा जो आपने पहले ही फिलअप किया है, तो उसको आपको रीड कर देना है। अगर वो सही है तो सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। कहीं पर कोई चेंज करनी है तो प्रीवियस पर क्लिक कर दीजिए सबमिट करने से पहले, और उसके बाद उसको एडिट कर दीजिए और एडिट करने के बाद आप उसको सबमिट कर दीजिए, क्योंकि अगर आपने पहले ही सबमिट कर दिया और सबमिट करने के बाद आप उसमें एडिट नहीं कर पाएंगे, तो इसका आपको ख्याल रखना है। तो जब आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा उसके बाद आपको फीस भी पे कर देना है जो कि फोर हंड्रेड रुपीज़ आपका रहेगा। और इसके अलावा अगर कोई दो सब्जेक्ट्स में अप्लाई करता है, हम कहेंगे एक से ज़्यादा अप्लाई करता है, तो उसके लिए फिर हर एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट के लिए टू फिफ्टी एक्स्ट्रा देना होगा, यानी उसको फोर हंड्रेड हर एक के लिए नहीं देना होगा। एक के लिए जो अप्लाई करता है एक प्रोग्राम के लिए तो उसको फोर हंड्रेड देना होगा। अगर कोई दो के लिए अप्लाई करता है तो उसको फोर हंड्रेड प्लस टू फिफ्टी देना होगा। उसके बाद यहाँ पर बात की गई है हार्ड कॉपी की कि क्या वो सबमिट करना है या नहीं करना है। The candidates after submitting their online application form need not to submit hard copy. आपको कहीं पर भी हार्ड कॉपी सबमिट नहीं करनी है। उसके बाद यहाँ पर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी दी गई है, आप चाहें तो कर सकते हो। और यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर भी दी गई है, इस पर भी आप कांटेक्ट करके कुछ और जानकारी हासिल कर सकते हो। तो दोस्तों ये था एक अपडेट Admission प्रोसेस के हवाले से PG distance mode session twenty twenty two। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you.